नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News, मैं हूं निधि आपके साथ। मध्य प्रदेश में नेताओं को बड़े-बड़े होर्डिंग्स लगाना अब महंगा पड़ सकता है, क्योंकि कुछ इसी तरह की नई गाइडलाइंस जारी की गई है। इसी बारे में चर्चा करेंगे हमारे संवाददाता संदीप जी से। संदीप जी, कौन सी नई गाइडलाइंस आई है होर्डिंग्स लगाने को लेकर?
आ, बिल्कुल, यहाँ पर देखा जाए निधि तो मध्य प्रदेश की Kamalnath सरकार ने अब जो शहरों में और सड़कों पर जो बैनर और होर्डिंग्स लगे रहते हैं नेताओं के, उनको लेकर साफ तौर पर यहाँ पर सख्ती दिखाई और जो नेता खास तौर पर बड़े-बड़े बैनर्स लगाकर अपनी राजनीति को चमकाते हैं, कहीं ना कहीं उनको लेकर भी यहाँ पर नकेल कसने की कोशिश की गई है। क्योंकि जिस तरीके से देखा जाता है निधि की मध्य प्रदेश में जगह-जगह पर एक ये ट्रेंड बन चुका है कि नेता हो या कोई भी हो, जो शहर की सड़कों हो या खंभे हो या दीवार हो, वहाँ पर अपने होर्डिंग्स टांग देता है, चाहे वो जन्मदिन के होर्डिंग होते हैं या फिर स्वागत के होते हैं या फिर किसी के आगमन को लेकर या फिर किसी आयोजन को लेकर होते हैं। तरह तरह के होर्डिंग्स जो है मध्य प्रदेश में देखने को मिलते हैं, जिससे लेकर जिसे लेकर ना सिर्फ हादसों का डर बना हुआ रहता है निधि, बल्कि शहर की सुंदरता भी खराब होती है। तो यही वजह है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री Kamalnath ने अब यहाँ पर सख्ती दिखाई है और जो दो हज़ार सत्रह का जो विज्ञापन या मीडिया के तहत जो एक्ट है उसमें सख्ती की है और यहाँ पर ये गाइडलाइन जारी की है कि अब नेताओं को जो है होर्डिंग लगाने के लिए जो है कलेक्टर और नगर निगम से इजाज़त लेना पड़ेगा और अगर उन्हें समय पर नहीं हटाया तो इसके लिए जुर्माना भी देना पड़ेगा। तो कुल मिलाकर अब जो है मध्य प्रदेश की राजनीति महंगी होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि यहाँ पर अब जो है मुफ्त में जो नेता अपना प्रचार किया करते थे या फिर बिना अनुमति के कहीं भी अपने पोस्टर बैनर टांग दिया करते थे, उन पर अब साफ तौर पर लगाम लगाने की कोशिश की गई यहाँ पर। और कैबिनेट बैठक में ये फैसला लिया गया है, तमाम जो मंत्री हैं मंत्रिमंडल की बैठक में <clears throat> ये जो फैसला किया गया है कि अब जो है शहरों में होर्डिंग्स और पोस्टर लगाए जाते हैं निधि, उन पर सख्ती की जाएगी। और साफ तौर पर यहाँ पर मुख्य सचिव एस आर मोहंती को Kamalnath ने ये निर्देश दिए हैं और तमाम जितने भी मंत्री हैं उनको भी निर्देशित किया गया है कि अब जो है जितने भी मध्य प्रदेश के शहर हैं और जहां-जहां भी होर्डिंग्स वगैरह लगाए जाते हैं, यानी कि पूरे प्रदेश में ये नियम सख्ती से लागू किया जाएगा कि अब जो है बिना अनुमति के नेता हो, चाहे अफसर हो, चाहे कोई भी व्यक्ति हो, वो बिना अनुमति के अपने होर्डिंग और पोस्टर नहीं लगा सकेगा। यानी कि यहाँ पर Kamalnath सरकार का जो, जो मुख्य उद्देश्य है कि शहर की सुंदरता, प्रदेश की सुंदरता के लिए वो किसी होर्डिंग पोस्टर को आड़े नहीं आने दिए जाएंगे और जो भी अगर बिना अनुमति के लगाएगा उसे तुरंत नगर निगम या फिर जिला प्रशासन हटा देगा। ये एक बड़ी गाइडलाइन यहाँ पर जारी की है निधि।
जी, तो गाइडलाइन तो जारी कर दी गई है, लेकिन बात जब बड़े नेताओं की आती है तो हर कोई अपनी साख बनाने में जुटा हुआ होता है। आपको क्या लगता है कि क्या सख्ती से इस गाइडलाइन का पालन हो सकेगा प्रदेश में?
आ, बिल्कुल, इस गाइडलाइन के जारी होने के बाद खासतौर पर यह सवाल आ, बड़ा बड़ा तेज़ी से उठ रहा है निधि की क्या वाकई में, क्योंकि साफ तौर पर ये नेताओं के लिए ही यहाँ पर नियम निकाला गया है और कहते हैं कि नेताओं के लिए कोई भी नियम मान्य नहीं होता है, चाहे वो कुछ भी हो, वो नेता जो है अपनी मनमर्जी करके ही रहते हैं। लेकिन यहाँ पर आ, अगर बात करें तो Kamalnath सरकार की सख्ती का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है निधि कि सीएम Kamalnath ने ये खुद कह दिया है कि अगर बिना अनुमति के मेरा ही होर्डिंग दिखे तो उसे तुरंत निकाला जाए। यानी कि यहाँ पर एक बड़ी चेतावनी दी गई है मुख्यमंत्री Kamalnath के द्वारा और उन्होंने यहाँ पर नसीहत भी दी है कि अगर उनका भी क्यों ना होर्डिंग लगा रहे, अधिकारियों को पूरी छूट है कि वो होर्डिंग निकाले। तो साफ तौर पर यहाँ पर जो Kamalnath सरकार है और शासन प्रशासन पूरी तरीके से इस नियम को लेकर सख्त दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए तो मध्य प्रदेश के तमाम जितने भी नेता हैं वो होर्डिंग्स बैनर से ही अपनी राजनीति को चमकाते रहते हैं। और खासकर में उन नेताओं की बात की जाए जो जिनकी सरकार सत्ता पर है, तो ऐसे में ये एक बड़ा प्रश्न उठना लाजमी है कि जिन नेताओं की सरकार सत्ता में है क्या वो ही इन नियमों का पालन करेगा। तो जाहिर सी बात है कि जब मध्य प्रदेश के मुखिया ने ही ये बात कह दी है कि उनका होर्डिंग्स दिखे तो निकाल दिया जाए, तो नेताओं को, जो छोटे नेता हैं उनको भी ये नियम मानना पड़ेगा। और वाकई में क्योंकि अगर देखा जाए तो सीएम Kamalnath जितने अपने फैसलों के लिए अड़िग माने जाते हैं उतने ही सख्ती के लिए भी काफ़ी चौकन्ने माने जाते हैं। यही वजह है कि पिछले 10 महीनों से लगातार वो बेहद शक्तिपूर्ण और अपने जो है सकारात्मक रवैये के साथ मध्य प्रदेश की सरकार को चला रहे हैं। और जब जब किसी नियम कानून के पालन करवाने की बात आती है तो मुख्यमंत्री Kamalnath इसमें सबसे आगे रहते हैं, चाहे वो और उनकी एक और सबसे बड़ी खासियत ये भी रहती है निधि कि किसी भी नियम की बात होती है तो वो अपनी सरकार खुद के द्वारा या फिर अपने मंत्रिमंडल के मंत्रियों के द्वारा ही इसकी शुरुआत करवाते हैं। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से उनका यहाँ पर एक बड़ा ऐलान देखने को मिला है, उन्होंने साफ तौर पर ये कहा है, अधिकारियों को ये कहा है कि उनका ही होर्डिंग्स या बैनर्स दिखे तो उसे निकाल दिया जाए। तो यहाँ पर उनका जो इरादा है पूरी तरीके से बुलंद नजर आ रहा है, चाहे उनकी ही पार्टी का नेता क्यों ना हो, चाहे कोई भी सरकार का नेता क्यों ना हो, लेकिन अगर बिना परमिशन के, बिना इजाज़त के होर्डिंग्स बैनर देखे गए हैं तो उन्हें हटाया ही जाएगा। और जिस तरीके से कांग्रेस में लगातार निधि होर्डिंग्स और पोस्टर की राजनीति देखने को मिलती है, क्योंकि होर्डिंग पोस्टर की राजनीति, होर्डिंग पोस्टर का जो संबंध है राजनीति से बड़ा गहरा संबंध है। और ख़ासतौर पर कांग्रेस की बात की जाए तो जब भी किसी बड़े नेता का आगमन होता है तो पूरे शहर को पोस्टर और होर्डिंग से पाट दिया जाता है, या फिर कह सकते हैं कि जिस तरीके से होर्डिंग्स पोस्टर को लेकर लगातार गुटबाजियां भी देखने को मिलती है कांग्रेस में, तो कहीं ना कहीं ये जो एक नियम सख्त बनाया है उसे लेकर भी ये जो कांग्रेस के अंदर जो अंदरूनी पोस्टरबाजी देखने को मिलती है उस पर भी लगाम लगने को देखने को मिलेगी। तो एक जाहिर सी बात है कि बड़ा एक यहाँ पर गाइडलाइन जारी की है की गई है Kamalnath सरकार के द्वारा, और ये जो पोस्टर और बैनरों की राजनीति है उस पर सख्ती दिखाने की कोशिश की गई है।
जी, तो कुल मिलाकर होर्डिंग्स पर पाबंदी को लेकर सख्त नजर आ रहे हैं मुख्यमंत्री Kamalnath. तो उम्मीद यही की जा रही है कि जल्द ही इस पर पाबंदी लग सकेगी और नेताओं पर भी सख्ती देखी जा सकेगी। संदीप जी, इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। MP News पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।